जी, Time Series के बारे में बात करते हुए एक और चीज़ जो इम्पोर्टेंट होती है वो मैंने आपको पहले भी बताया कि जब भी आपके data के साथ टाइम का data इन्वॉल्व है at specific interval of time, अगर आप अपना data कलेक्ट कर रहे हैं या data आपके पास है स्पेसिफिक इंटरवल ऑफ टाइम है, तो data तीन किस्म का हो सकता है। मेजर उसकी तीन टाइप्स हैं data की जब आपके पास Time Series का data है। तो वो जो तीन टाइप है उसके बारे में देखते हैं। जो हमारे पास तीन टाइप्स हैं उसमें पहली टाइप होती है हमारे पास ऑब्वियसली, जिसको हम बार बार Time Series का data बोल रहे हैं, जिसके अंदर हमारे पास हर एक टाइम की बेस पे, कॉन्टिन्यूस टाइम की बेस पे आपके पास data आता है डिफरेंट कॉलम्स का, राइट? यानी कि at specific interval of time you collect different kind of data. Flight का टाइम हो सकता है, डिफरेंट फ्लाइट्स का टाइम हो सकता है, एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम, चार कॉलम, लेकिन एक कॉलम के अंदर डेट एंड टाइम कॉन्टिन्यूसली आगे जाता जाता है। सेकंड टाइप हमारे पास होती है Cross Sectional data की। इसके बारे में आपने सुना होगा, cross sectional data. Cross sectional data क्या होता है? अब Cross Sectional data के अंदर लोग काफी कुछ डिफरेंट टाइम data सेट के ऊपर बोलते हैं, लेकिन अगर मैं आपको बोलूं कि ये data है one or more variables at a given time point, इसका मतलब ये है कि आप Time Series के data में से Cross Sectional data निकाल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे बात करता हूं कि सिर्फ 8 अगस्त को जो जो फ्लाइट्स मूव की उनका data compare to ones which flew on 8 नवंबर, तो मेरे पास दो क्रॉस सेक्शन हो गए। अगर मैं इन दोनों को आपस में कंपेयर करता हूं तो ये हम Cross Sectional data को कंपेयर कर रहे होते हैं। समझ आई बात की? तो at a given time point जब हमारे पास data आता है तो इसका मतलब है Time Series का data अगर आपके पास मौजूद है, you can create multiple hypothesis और आप बेसिक data science के सारी की सारी चीजें उस पर इन्वॉल्व करके लगा सकते हैं। अगर आपके पास स्पेसिफिक तीन डेट्स का है, फॉर एग्जाम्पल आप कंपेयर करना चाहते हैं कि सर्दियों और गर्मियों का data, आप उसको कर सकते हैं कि सर्दियों का कोई स्पेसिफिक एवरेज टाइम पॉइंट ले लें, वहां से लेके गर्मियों के data का आप डील कर लें। सो Cross Sectional data एक स्पेसिफिक टाइम पॉइंट के ऊपर आता है, एक साइकिल को भी कर सकते हैं, दूसरे को भी। ऑब्वियसली आपको बाकी सर्दियों की एवरेज लेनी पड़ेगी, गर्मियों की भी एवरेज लेनी पड़ेगी, then you will have one data response at that point. तो Cross Sectional data ये हो गया। तीसरा आ गया जनाब आपका Pooled data. तो हमारे पास एक data टाइप है Time Series की, दूसरी क्रॉस सेक्शन। जब इन दोनों को प्लस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा Pooled data, Time Series भी हो प्लस आपका Cross Sectional data भी।
इसको हम कहते हैं Pooled data. और कॉम्बिनेशन ऑफ time series और cross sectional data आपको बहुत बड़ी सेंसिबल knowledge भी देता है। कैसे? आप time series के data पे सारा कुछ एनालाइज करी जा रहे हैं, लेकिन अगर आपको यही नहीं पता कि गर्मी और सर्दियों में फर्क क्या था तो आप क्या अंदाजा लगाएंगे? ट्रेंड तो आप लगा लेंगे ना कि गर्मियों में सेल बढ़ी, सर्दियों में कम हुई, लेकिन उन दोनों के data को कंपेयर भी तो करना है ना कि उसकी सेल कितनी बढ़ी, कितने फीसद बढ़ी, कितने फीसद कम हुई। डेट से हटके भी तो हमने कुछ करना है ना अंदाजा। अब एक बंदा कहे यार गर्मियों में कारोबार आइसक्रीम का कर रहे हो तुम, तीन चार महीनों में डेढ़ लाख कमा लोगे, तो वो कमुलेटिव data है हमारे पास। तो उसको जब हम एनालाइज करते हैं that is cross section, plus जब हम time series को साथ करेंगे तो हमारे पास दोनों अपॉर्चुनिटीज आ गई। तो इसका मतलब ये है कि जब भी आप Pooled data पे analysis करें तो जब भी आप data पे analysis करें तो try to make out some cross section of that data, और उसके लिए आप डिफरेंट किस्म की डिकम्पोजिशन techniques यूज कर सकते हैं, ठीक है। और ETS decomposition is one of them, या डिकम्पोजिशन जो मैंने आपको पहले बताई, जिसको ई बोलते हैं एरर को, टी बोलते हैं ट्रेंड को, एंड एस बोलते हैं सीजनैलिटी को। जो तीन मैंने आपको टाइप बताई ना पहले, यहाँ पे अगर देखें ट्रेंड, सीजनैलिटी एंड रेजिडुअल, इसको ETS भी बोलते हैं, ई एरर, टी ये, एस ये, तो ETS डिकम्पोजिशन भी इसे बोला जाता है। तो आप इसके थ्रू आप data को डिफरेंट ट्रेंड्स के अंदर डिवाइड करके उसका क्रॉस सेक्शन बना सकते हैं उतने ट्रेंड का कमुलेटिव करने के बाद। So we will see that हमने टर्मिनोलॉजी जो है वो देख ली। अब थोड़ी सी और भी हमारे पास टर्मिनोलॉजी इसके अंदर आती हैं, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता हम साथ साथ देखते जाएंगे। अभी हम मूव करते हैं एक छोटी सी एग्जाम्पल की तरफ, ठीक है।